Captain Ram Singh. जी हाँ, Captain Ram Singh भारत की आज़ादी का वो परवाना और अनसंग हीरो है जिन्होंने राष्ट्रगान Jan Gan Man की धुन बनाई। वास्तव में करोड़ों भारतवासियों में से बहुत कम लोगों को मालूम होगा कि 1911 में जॉर्ज पंचम के स्वागत में रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा लिखित Jan Gan Man के गीत के संगीतकार और धुन तैयार करने वाले महान शख्सियत का नाम क्या है। परंतु अब इस राज से पर्दा उठाया है हिमाचल के प्रसिद्ध लेखक एवं साहित्यकार श्री Rajender Rajan ने। Rajender Rajan द्वारा लिखित unsung composer of INA Captain Ram Singh Jan Gan Man धुन के जनक नामक इस पुस्तक का प्रकाशन हो चुका है। अपनी तरह की इस पहली पुस्तक में राजन ने Azad Hind Fouj के नायक सुभाष चंद्र बोस की फौज में बैंड मास्टर रहे Captain Ram Singh ठाकुर द्वारा तैयार की गई Jan Gan Man की धुन के अनेक अनछुए पहलुओं को देश के सामने लाया है। लगभग 20 वर्षों के लंबे शोध के बाद Rajender Rajan ने इस पुस्तक में ऐसी अनेक दुर्लभ जानकारियां उपलब्ध कराई हैं जिन्हें ना तो किसी ने आज़ादी से पूर्व और ना ही आज़ादी के बाद जानने का प्रयास किया। Rajender Rajan का कहना है,
आईएनए का गठन जो है वो 21 अक्टूबर 1943 को सिंगापुर में हुआ था, जिसके बारे में आप सब जानते हैं कि उनके नेता सुभाष चंद्र बोस थे। और उसी आर्मी में, यानी कि आईएनए में, Azad Hind Fouj में Captain Ram Singh ठाकुर एक म्यूज़िक डायरेक्टर थे और आईएनए के मिलिट्री बैंड के वो बैंड मास्टर थे। तो उन्हें ये जिम्मा सौंपा गया कि कौमी तराने का आ, संगीत तैयार किया जाए, आ, जिसके बोल थे शुभ सुख चैन की बरखा बरसे भारत भाग्य है जागा। ये गीत वैसे तो था ही टैगोर का ही था, जो बाद में Jan Gan Man के रूप में सारी दुनिया के सामने आया, लेकिन इसमें संस्कृत के बहुत से शब्द थे जिन्हें सरलीकृत करने के लिए उस ज़माने में आईएनए के रेडियो जो सिंगापुर में था उसके लेखक आबिद अली, मेजर आबिद अली हुसैन और मुमताज़ हुसैन, इन दो स्वतंत्रता सेनानियों ने जो आईएनए के ही सैनिक थे, इन्होंने इस गीत का रूपांतरण किया था और इसे सरल बनाया था। और आज़ादी के बाद क्या हुआ कि तीन साल इस बात के लिए संविधान सभा को ये फैसला करने में लगे, नेहरू को, कांग्रेस को ये फैसला करने में लगे कि हमारे देश का National Anthem क्या हो। तो वंदे मातरम को इसके लिए उचित नहीं पाया गया और आम राय से यह माना गया कि जो आईएनए का संगीत है, यानी कि Jan Gan Man की धुन है, उसे अपनाया जाए। तो तिरंगे को भी आईएनए के तिरंगे को भी सरकार ने अपनाया और Captain Ram Singh के द्वारा तैयार किए म्यूज़िक को भी अपनाया।
सुभाष चंद्र बोस के नेतृत्व में गठित आईएनए के म्यूजिक डायरेक्टर और band master captain Ram Singh Thakur Birbhumi Himachal Pradesh के कांगड़ा जिला में खनियारा गांव के रहने वाले थे और हिमाचल की गौरव गाथा में एक नया अध्याय जोड़ने वाले इस महत्वपूर्ण विषय पर पुस्तक का आना वास्तव में एक बड़ी बात है। राजन की इस पुस्तक में अनेक अनछुए पहलुओं के साथ साथ इस बात का भी जिक्र है कि Captain Ram Singh ठाकुर 1942 में सिंगापुर फॉल के बाद आईएनए में भर्ती हुए। कदम कदम बढ़ाए जा, खुशी के गीत गाए जा, इस गीत की रचना और संगीत भी Captain Ram Singh ठाकुर ने तैयार किया। Captain Ram Singh ठाकुर ने पहली बार 21 अक्टूबर 1943 को राष्ट्रगान Jan Gan Man को सिंगापुर की कैफे बिल्डिंग में आईएनए के कौमी तराने के रूप में प्रस्तुत किया। यह पुस्तक भारतीय इतिहास के लिए इसलिए भी महत्वपूर्ण है कि इसमें Jan Gan Man धुन के जनक Captain Ram Singh के जीवन, देश प्रेम और समर्पण गाथाओं सहित राम सिंह द्वारा राष्ट्रपिता महात्मा गांधी, पंडित जवाहरलाल नेहरू, सरदार वल्लभ भाई पटेल, इंदिरा गांधी, फील्ड मार्शल मानेकशॉ जैसी महान विभूतियों के समक्ष राष्ट्रगान गायन के अनेक दुर्लभ छायाचित्र प्रकाशित किए हैं।
उनसे मेरी भेंट जो है मई 1999 में धर्मशाला में हुई थी। उसके बाद ये योजना बनी। इस किताब में unsung composer of INA Captain Ram Singh Thakur, Jan Gan Man धुन के जनक, इस पुस्तक का टाइटल है, जिसे लिखने में, जिसको तैयार करने में, जिसके शोध कार्य में मुझे कम से कम 20 साल लगे। ये किताब भारतीय ज्ञानपीठ दिल्ली से छपी है और ये किताब हमारे एक राष्ट्रवाद का प्रतीक है।
Rajender Rajan ने पुस्तक के रंगीन कवर सहित इस बारे में एक लंबा खत भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी को भी भेजा है, ताकि वीरभूमि के महान सपूत और इस अनसंग हीरो Captain Ram Singh के महान कार्य को पहचान मिल सके। फिलहाल राजन जी को बधाई और देश के महान वीर सपूत Captain Ram Singh को सैल्यूट और भावभीनी श्रद्धांजलि। जय हिंद।